को आगे बढ़ाते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में तीसरे कौटिल्य आर्थिक सम्मेलन को संबोधित किया। 6 अक्टूबर तक चलने वाले इस सम्मेलन में अहम आर्थिक मुद्दों पर मंथन हो रहा है। सम्मेलन में जुटे देश दुनिया के अर्थशास्त्री और विभिन्न क्षेत्रों के दिग्गजों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने भारतीय अर्थव्यवस्था की शानदार तस्वीर सामने रखी।
नई दिल्ली में तीसरे कौटिल्य आर्थिक सम्मेलन को संबोधित करने पहुँचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की अर्थव्यवस्था की शानदार गति का जिक्र किया। समावेशी विकास सुनिश्चित करने की सरकार की प्रतिबद्धता पर बल देते हुए पीएम ने 140 करोड़ देशवासियों के विश्वास को सबसे बड़ी पूंजी बताया। देश को विकास की नई ऊंचाइयों तक ले जाने के प्रयास को रेखांकित करते हुए पीएम ने तीसरे कार्यकाल के पहले तीन महीनों में अपनी सरकार के बड़े फैसलों का भी उल्लेख किया।
इस दौरान 15 ट्रिलियन रुपीस यानी 15 लाख करोड़ रुपए से अधिक के डिसीजंस लिए गए हैं। इन्हीं तीन महीनों में भारत में अनेक मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स पर काम शुरू हुआ है। हमने देर में, देश में 12 इंडस्ट्रियल नोड्स बनाने का भी निर्णय लिया है। हमने देश में तीन करोड़ नए घर बनाने को भी मंजूरी दी है।
पीएम ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थाएँ वैश्विक उथल-पुथल के बीच भी भारत की तेज आर्थिक प्रगति की भविष्यवाणी कर रही हैं। पीएम ने कहा कि पिछले दस वर्षों में हुए सुधारों ने अर्थव्यवस्था को नई ऊंचाइयों पर ले जाने की राह तैयार की है।
भारत ने माइनिंग, डिफेंस, स्पेस जैसे अनेक सेक्टर्स को प्राइवेट प्लेयर्स के लिए, हमारे यंग एंटरप्रेन्योर्स के लिए खोला है। हमने एफडीआई पॉलिसी को लिबरलाइज किया ताकि दुनिया भर के इन्वेस्टर्स के लिए यहां ज्यादा से ज्यादा अवसर बन सके। हम अपनी लॉजिस्टिक कॉस्ट और टाइम को कम करने के लिए आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस कर रहे हैं।
प्रधानमंत्री ने कौशल विकास और युवाओं के लिए नए अवसरों का जिक्र किया। पीएम ने शिक्षा जैसे क्षेत्रों में पिछले एक दशक में हुए कामों को गिनाया। पीएम ने कहा कि आज भारत एआई और सेमीकंडक्टर जैसे क्षेत्रों में तेजी से आगे बढ़ रहा है।
इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन के कारण 1.5 ट्रिलियन रुपए यानी डेढ़ लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हो रहा है। बहुत जल्द ही भारत के पाँच सेमीकंडक्टर प्लांट्स दुनिया के कोने-कोने में मेड इन इंडिया चिप्स पहुंचाने लगेंगे।
कौटिल्य आर्थिक सम्मेलन में पीएम का संदेश साफ था, देश नए आत्मविश्वास से लबरेज होकर नई ऊर्जा के साथ आगे बढ़ रहा है। कोशिश एक ही है कि तेजी से आत्मनिर्भर और विकसित भारत की मंजिल को हासिल कर लिया जाए। Bureau report, DD.